प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 39 पद संख्या 7। वह अपने होठों से प्रार्थना करता और अपने पापों की क्षमा मांगता है। जी हाँ प्यारे भाइयों बहनों, आज अपने सारे पापों को लेकर, एक पश्चातापी दीनहीन हृदय को लेकर आइए और उस प्रभु के सामने अपना सच्चा पश्चातापी हृदय रखिए। जिस प्रकार जकेयुस जो कद में छोटा था, वह अपनी कमजोरी जानता था। चूंकि वह कद में छोटा है इसलिए वह यीशु को देख नहीं पाएगा, इसलिए वह पेड़ पर चढ़ जाता है और यीशु की आगमन की प्रतीक्षा करता है। प्यारे भाइयों बहनों, जिस प्रकार प्रभु यीशु कहते हैं कि जकेयुस नीचे उतरा, आज तुम्हारे घर में मुक्ति का आगमन हुआ है। प्यारे भाइयों बहनों, आज प्रभु आप सभी से यही कहते हैं कि आपके हृदय में आपके पापों के द्वारा मुक्ति आज आपको मिलने वाली है। यीशु कहते हैं, आइए मेरे पास आइए, मैं तुम्हें सारे पापों के बंधन से छुड़ाने वाला हूँ। हाँ प्रभु यीशु, आज हम सब यही प्रार्थना करते हैं कि प्रभु हमारे पापों को क्षमा करे, हमें मुक्त करे और हर एक प्रकार की बुराइयों से लड़ने का सामर्थ्य हमें प्रदान करे। जिसने हमें पापों के जालों से छुड़ाया, जिसने हमें शैतान की हर शक्ति से, हर चाल से लड़ने का सामर्थ्य प्रदान किया, आइए हम उसकी स्तुति करें, उसकी आराधना करें।
हालेलुया। यीशु,
यीशु तेरे नाम की जय हो, तेरे नाम की स्तुति हो प्रभु।
यीशु, Jesus Christ, यीशु, यीशु।
अपने मन से, अपनी पूरी शक्ति से आइए और पूरी इच्छा से, पूरे मन से, पूरी शक्ति से उसकी आराधना और स्तुति करें।
यीशु ने हमें बचाया है पापों के जाल से। यीशु ने हमें छुड़ाया है शैतान की चाल से। यीशु ने हमें बचाया है पापों के जाल से। यीशु ने हमें छुड़ाया है शैतान की चाल से। तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया,
फिर से
हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया।
जिसने हमें पापों के जाल से बचाया, जिसने हमें शैतान की हर एक कुतंत्रों से, हर एक उसके पंजों से प्रभु ने हमें छुड़ाया। जिस प्रकार राजा दाऊद पाप करने के बाद अपने पापों की क्षमा मांगता है, जिस प्रकार लिखा है स्तोत्र ग्रंथ अध्याय 51 पद संख्या 1 से 8, ईश्वर तू दयालु है, मुझ पर दया कर, तू दया सागर है, मेरा अपराध क्षमा कर, मेरी दुष्टता पूर्ण रूप से धो डाल, मुझ पापी को शुद्ध कर। मैं अपना अपराध स्वीकार करता हूँ प्रभु, मेरा पाप निरंतर मेरे सामने है। मैंने तेरे विरुद्ध पाप किया है, मैंने वही किया जो तेरी दृष्टि में बुरा था। हाँ प्रभु, इसलिए तेरा निर्णय सही और तेरी दंडाज्ञा न्याय संगत है। मैं तो जन्म से ही अपराधी और अपनी माता के गर्भ से पापी हूँ। तू हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है, मेरे अंतःकरण को ज्ञान की बातें सिखा। हाँ प्रभु, तू मेरे पापों का बोध करा। हाँ प्रभु, आइए आज हम याद करें अपने अपने पापों को, 10 आज्ञाओं को याद करें कि कहीं मैंने किसी और देवता की पूजा तो नहीं की, किसी और पर विश्वास तो नहीं किया अपने प्रभु को छोड़कर। मैंने कई बार प्रभु का नाम व्यर्थ लिया होगा, मैंने कई बार प्रभु का दिन अपवित्र रखा होगा, मैंने कई बार अपने माता पिता की आज्ञा नहीं मानी होगी, मैंने कई बार चोरी की होगी, मैंने कई बार मनुष्य की हत्या की होगी, मैंने कई बार झूठ बोला होगा, दूसरों की निंदा की होगी। प्रभु, मैंने कई बार पराए धन पर लालच किया होगा, मैंने कई बार पराए स्त्री की कामना की होगी। प्रभु, मेरे पापों को आज तू धो डाल प्रभु यीशु। हाँ प्रभु यीशु, तेरा वचन कहता है कि तुझ में शांति है प्रभु। हाँ प्रभु यीशु, तेरे नाम में शांति है। हाँ प्रभु यीशु, तूने मुझे मेरे पापों से क्षमा दिलाई है प्रभु। हर एक प्रकार के पापों के बंधनों से, हर एक प्रकार के श्रापों से तूने मुझे मुक्ति दिलाई है प्रभु। तो आइए उसी यीशु की हम स्तुति करें।
हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति श्राप से।
हालेलुया।
यीशु आजा, यीशु
यीशु। हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से।
क्षमा कीजिए, क्षमा कर प्रभु। हाँ प्रभु, मैं वो शांति तुझ में महसूस करती हूँ प्रभु यीशु। हाँ प्रभु यीशु, सारे बंधनों से तू मुझे मुक्त कर। तो आइए गाइए उसकी स्तुति।
तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया। स्तुति हो, महिमा हो प्रभु यीशु, तेरी जय जयकार हो प्रभु यीशु।
धन्यवाद यीशु, हालेलुया, हालेलुया, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, हालेलुया, hallelujah, thank you Lord, धन्यवाद यीशु, आराधना सभी महिमा
धन्यवाद प्रभु यीशु, आज के इस दिन के लिए, आज के इस समय के लिए प्रभु यीशु धन्यवाद देती हूँ प्रभु। हाँ प्रभु, तू आज मुझे पापों से मुक्त कराएगा प्रभु।
Yes, Lord.
हाँ प्रभु, तू मुझे आज मुक्ति दिलाएगा प्रभु।
धन्यवाद Yes Lord, praise Jesus, thank you.
हाँ प्रभु, तू आज मुझे मेरे हर एक उन गंदी आदतों से, बुरी आदतों से तू मुझे छुड़ाएगा प्रभु।
Yes Lord, hallelujah, thank you Jesus, hallelujah,
हाँ प्रभु यीशु, तेरा वचन कहता है, मैंने तुम्हें सांपों, बिच्छुओं और बैरी की सारी शक्तियों को कुचलने का सामर्थ्य दिया है, कुछ भी तुम्हें हानि नहीं पहुंचा सकेगा।
Lord.
हाँ प्रभु यीशु, हम इस वचन पर विश्वास करते हुए, हाँ प्रभु यीशु, तेरे नाम के सामर्थ्य से मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ प्रभु यीशु।
Yes Lord, hallelujah, thank you, hallelujah,
उस शैतान के हर एक प्रकार की चालों से लड़ने के लिए तैयार हूँ प्रभु यीशु।
Yes Lord,
यीशु तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो प्रभु यीशु। हाँ प्रभु यीशु, तेरा वचन यह भी कहता है कि आप लोग शांत रहकर प्रार्थना करते रहे, वह अपने आप ही तुम्हारी ओर से लड़ेगा।
hallelujah, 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 hallelujah,
जब यीशु हमारे साथ है तो हमें किसी बात की डर नहीं।
yes Lord,
उस शैतान से लड़ने के लिए तत्पर रहे, उस शैतान की हर एक चाल को फेल करने के लिए तत्पर रहे।
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
प्रभु यीशु से प्रार्थना करते रहे और यीशु के नाम के सामर्थ्य पर विश्वास करते रहे। यीशु तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो प्रभु यीशु। यीशु,
आराधना प्रभु, स्तुति हो प्रभु, आराधना प्रभु।
अब हम ना डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे यीशु के नाम से।
हाँ, यीशु हमारे साथ है तो हमें किसी बात की चिंता नहीं। जब यीशु हमारे साथ है तब हम शैतान के हर एक चालों से लड़ सकते हैं।
अब हम ना डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे यीशु के नाम से। तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया,
गाइए उस प्रभु का नाम, लीजिए उस प्रभु का नाम, उसकी स्तुति करें, उसकी आराधना करें, खुश होकर, आनंद होकर, क्योंकि वह आनंद प्रदान करने वाला प्रभु है, वो खुशी प्रदान करने वाला प्रभु है, जो इस संसार में कहीं नहीं प्राप्त होता, किसी के पास नहीं प्राप्त होता।
तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया।
वो यीशु आपको आज आनंद देने वाला है। फिर से गाए।
शांति और सलाम लाए हैं आपके नाम, शालोम शांति और सलाम।
जी हाँ प्यारे भाइयों, यीशु आपके लिए शांति लेकर आया है, आपके लिए अनुग्रह लेकर आया है।
यीशु का पैगाम, शालोम शांति और सलाम लाए हैं आपके नाम, शालोम शांति और सलाम, यीशु का पैगाम।
आज आप अपने हृदय का द्वार खोलिए, वह अनुग्रह, वह शांति, वह खुशी, वह आनंद आज प्रभु में महसूस कीजिए।
तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया।
वचन कहता है, मुझ पर जूफा से जल छिड़क दे और मैं शुद्ध हो जाऊंगा, मुझे धो और मैं हिम से भी अधिक स्वच्छ हो जाऊंगा।
हाँ यीशु, स्तुति हो प्रभु।
प्रभु का वचन यह भी कहता है कि मैं तुम्हारे पापों को क्षमा करूंगा, चाहे तुम्हारे पाप कितने भी सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो, मैं उसे हिम की तरह उज्जवल बना दूंगा।
आराधना।
हाँ प्रभु यीशु, उसी वचन पर विश्वास करते हुए, हाँ प्रभु, हम वचनों को ध्यान में रखते हुए अपने जीवन को व्यतीत करते हैं।
Yes Lord.
प्रभु यीशु, अपने जीवन में आशीष मांगते हैं प्रभु यीशु कि तू हमें अपने शांति से भर, तू हमें अपने अच्छे विचारों से भर, अपने प्रेम से भर, क्योंकि वचन कहता है आप लोग पहले अंधकार थे, अब प्रभु के शिष्य होने के नाते ज्योति बन गए हैं।
Yes Lord, हाँ यीशु। Yes
इसलिए ज्योति की संतान की तरह आचरण करें। जहाँ ज्योति है वहाँ हर प्रकार की भलाई, धार्मिकता तथा सच्चाई उत्पन्न होती है। प्यारे भाइयों बहनों, आइए उसी सच्चे परमेश्वर की हम फिर से आराधना करें, उसकी स्तुति करें, उसकी महिमा करें। प्रभु यीशु तेरी जय हो, तेरी आराधना हो, तेरी महिमा हो। प्रभु यीशु, गाइए, गाते रहिए, निरंतर प्रार्थना करते रहिए।
तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया।
यीशु, धन्यवाद प्रभु यीशु, तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो प्रभु यीशु।
Hallelujah. Thank you, Jesus. हाँ यीशु।
धन्यवाद प्रभु यीशु, हालेलुया प्रभु यीशु।
हालेलुया। स्तुति हो यीशु।
आज प्रभु यीशु मैं अपने सारे हृदय से तेरे पास आई हूँ, अपना पश्चातापी दीनहीन हृदय लेकर आई हूँ प्रभु यीशु।
आराधना प्रभु, स्तुति हो प्रभु, आशीष दीजिए प्रभु। हालेलुया, हालेलुया। Yes, Lord.
हाँ प्रभु यीशु, मुझे छू ले, मेरे हर एक पापों को तू क्षमा कर प्रभु यीशु।
Hallelujah. Yes, Lord. हाँ यीशु।
हाँ प्रभु यीशु, वह पाप जो मैंने अंधकार में किया प्रभु यीशु, उन सारे पापों को तू क्षमा कर प्रभु यीशु।
Yes, Lord.
मैंने यह जाना कि उस अंधकार में मुझे कोई नहीं देख रहा, पर तूने उस पाप को देखा है प्रभु यीशु।
Hallelujah, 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 hallelujah.
हाँ प्रभु यीशु, मेरे उस पाप को क्षमा कर जो कोई नहीं जानता, सिर्फ मैं और तू जानता है प्रभु यीशु।
यीशु, यीशु,
हाँ प्रभु यीशु, क्षमा कर। तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो प्रभु यीशु, तेरी जय जयकार हो प्रभु यीशु।
स्तुति हो। हालेलुया।
धन्यवाद प्रभु यीशु, हालेलुया प्रभु यीशु, हालेलुया प्रभु यीशु।
धन्यवाद यीशु। हालेलुया।